अब हमारे यहां सभी नेता हो फस्टित हैं अदनिया जार्थ क्रांप, पार्थी केश्ट, कोमर साहब, हमारे स्टी पिया इनस्टा सेक्रेटरी, तस्रीप शाहब, हमारे नेता डॉक्टर अगलार कामर जी, वसीम जी, हमारे विदायग रामसंदर जी, हमारे जन्टा कॉंग्रेस के मारे नेता और इंडिया मुस्लिम, आप हमें घोषना करेंगे होंके, आज जो पीदिये, जो समर्तन देने आज चलके आएं, दो बड़ा घड़क, हमारे पुरु सांसर, यहां पस्तित हैं, और इंडिया मैनोटीज फ्रंट राष्टी एधरक्ट, SIF, XMP, आसिप साथ, जिनका सानीद हमको सुरु से रहा है, वो भी यहां मौझूद हैं, और इंडिया मुस्लिम राष्टी एधरक्ट वसी अमर जी, मुस्लिम मजलिस के राष्टी एधरक्ट वो भी यहां मौझूद हैं, सभी लोग और जो लोग स्टपोर्ट किया हैं, चित्थी भेज़े हैं, भारत इंट्रिगेटर रक्षक पार्टी, अर्जक अधिकार दल, अजार भारत पार्टी, इंडियन बिजनिस पार्टी, शूशित समाट पार्टी, रास्तिय जन उताद पार्टी, पिछला समाट पार्टी, अपना जिन्विये अपना दल पार्टी, भारतिय संगम पार्टी, करनल विनोध कुमार्थि के नत्वित में ये सभी लोग, बरेत परमाने पर सभी की चित्थी आ गई है, और इन लोगों ने दियार को बचाने के लिए Progressive Democratic Alliance कुछ इस तरीके से लगातार मदद कर रहे हैं मुझे उमीद है कि यह जो ड़ाबना गड़ मंदन है ड़ाबना एक तरफ संपुर्दाइकताबार और एक तरफ जातियताबार एक तरफ उनमार एक तरफ आतन यह जो यह जो तीस सालों से जो यह लिएर के युवाओं को, किसानों को मजदूरों को जो जातिये उनमार जातिये धंगा और संपुर्दाइक धंगा के भावनात मत खेल में आज गहरी चिंता पूरे देश की बिहार को लेकर के हैं हमारा नेता अजा भारत पाक्ति और देश भर के नेता जो लड़ने की उपर रखता है चन्सेकर रावन जी देश भर में लाथी का रहे हैं और यहां घिरोनी इराजित नी चल देगा पूरी पीदिये सरकों पर है मेजियों के समार पर जो घटना घटी है यह वड़ा विचित्र है और इसको तो रोकने की पूरी साधी तो हम लोगों ने गहरी चिंपाया कि इस जांच की सीबी आई चांच नहीं हो इसकी जांच जैनी सीबी आई हो तो सुप्रिब कोट के किसी परतमान नियादीज के मुनेट्रिंग में यह चांच हो हर परस्टिंडियों भी बड़ी गहरी चिंपाया इस तरीके से राउल गानी जी पर या हन पर देश के लोकतंत हद्रे में यह बड़ी गहरी चिंपाया का विशा है प्रियंका जी को इस तरीके से मेलने की रिवान पकड़ा उसको आभिनम सस्पेंट करना चाहिए यह मेरा धिमांड है यह सबसे बड़ा दिमांड है मेरा मैं दूसरा मां मेरी कहली चिंपाया थी CBI के मिली भगत से सुसांत के केस को रफार रफार कर दिया जाएगा CBI ने गहरी साजिस रजकर पुना सुसांत के मर्डर को आत्म हत्या करवाने में कोई कसर इसी की चिंपा थी मुझे तो यह साजिस नजर आ गई कि कैसे यह लोग राजनिती करते हैं इस्तमाल करते हैं यह दो बड़ी घटना हद्रस की बेती गया की बेती का आत्म हंद्या भववा और बकसत की बेत्यों के साथ बरकार और पूरे देश के संबिधान घट्रे में इससे बड़ी घटना दुनिया में कुछ नहीं हो सकती और पूरी पीदिये भारत की लोगतंत्र को बचाने के लिए और जोगी के हिंदू गुंडे से विहार और देश को बचाने के लिए इकत्रित है और यह आवाज बिहार की जंता के द्वारा इसका जबाब दिया जाएगा अभी हम आगरत करेंगे जो लोग आज हमारे नेता सपोर्ट के लिए आए खरे होके मजबूत ताकत के साथ हम लोगा हाथ में हाथ मिला करके बिहार की एकता के लिए फिर आपको जो कुछना होगा आप भूचिए आगे आगे हम लोगा के गटबंदन का हिस्सा है बिहार वो बोलो क्या देंगे जो लोग अपने गटबंदनों का समान नहीं कर सकते ना NDA में किसी गटबंदन का समान है ना NDA में बिजेपी और नितिस कुमार जी एक गुष्टे के भीतर का कोई रस्पेक्ट है ना कॉंग्रेश और एक बड़े गटबंदन जिसको ना जाने क्यों लोग दो रहे हैं उनका कोई रस्पेक्ट है विहार की जनता जानना चाहती है लालू याददी आप नंपय में जब CPR, CPM भाजपा अन पार्टी का सपोर्ट लिये थे तो शरकार बनने के बाद बामपंथी पार्टी को टुक्रे टुक्रे में किया गया था और फिर बामपंथी पार्टी को कभी भी रस्पेक्ट नहीं मिला लगाता गटबंधन की राजनिती बिहार में चली और इस गटबंधन और जातिय और संप्रदाइक राजनिती के भी बिहार के युवाओं की जिंदगी को टबाद किया गया बिहार के किसानों की जिंदगी को टबाद की गई बिहार के महलाएं और सुरक्षित नहीं बेटी हमेशा धरी रही बिहार के मजदूर हमेशा अपने बच्चों की रोटी और पेट के लिए अपनों से दूर रहे कभी बिहार की चिंता नहीं हुए मुझे समझ में नहीं आता कि लगातार बिहार में दियने का सबार क्यों उट रहा है कभी निदीज गुमार जी अपने दियने पर पूरे बिहार को लेते है मेरा चार सबार है उस गर्ती से जो दियने की बात करता है क्या पपू यादब कर दियने अच्छा या खड़ा इससे किसी गरीब के पेट का और किसी मिडल किलास किसान या यूद के जेव में एक सो रुप्या नहीं रहता है उस पर कौन सा बैस पपू यादब का खून गलत है या सही इससे गरीबों के खून का मुल्यांकन पैसिर हो सकता है पहला दूसरा सवाल जाती खत्रे में हो या मधर या धर इससे भारत बिहार के 13 करों लोग जो असीठी बेरोजगार है जहार्द परिवाद धरा और अभाव में जी रहा है इससे किसी धर्म से या किसी जात्र से वा धरा हुआ परिवार या सुरक्षित परिवार कैसे मुश्कुराएगा ये सवाद और तीसरा सवाद जब ये लोग घर में बाइट के ट्वीट का खेल खेल थे मायवत दीजी हमारे नेता हो या कोई जब संकों पर बेटी बचाने की बारी हो तो बिहार में कोई आवाज नहीं उचती है नरंड मुदी जी आपके विठला और घृत्पूरी के ट्वीट से क्या बिहार का मजदूर का पराइन रूप जाएगा आपके जुबलेबादी से आपके लिज्एएग के ट्वीट से कि क्या विहार के मजदूरों का पराएन और युवाओं के रोजगार जो बर आतमा किया करने पर मदबूर हुआ क्या वो रुक जाएगा या सवाल विहार के जहन में छाना चाहिए कि पप्पू या किसी नेताओं के दियने से विहार के बारत करो जनता है जो परिसान है उसकी परिसानी कैसे लुकेगी जो प्रशक्ऌश में नबरा वह होगे शबिस नमब्याइव एक नमब्ड कर डग है वियार के 25 नमर भूब पर है वो एक नमर में कैसे जाएगा वियार में 1300 मार फैक्ट्री है जो उन्हें सीना में नहीं है रोजदार नहीं है वो कैसे अभलब करेगा यह नेता लोग ब्रैक्मेलिंग करते हैं इमोशनल ब्रैक्मेलर हैं यह तो पर अब कोई सौदा नहीं होता राजमिती नहीं होता विचारध्वा पर नहीं होती है बप्पुयाग अब बदनेशिणाल एलाइस कब है इस देश मैं में मानता हूं डिट्रिल एलाइस बाद कभी बामपंथी काक्यों के साथ होगी थी तैंदे बाभा साब अंबेत करकी सट्रों रुपिय में बदल जाता है मंदफर्देश में आप पैसे पर आप सरकार बदल देते हैं राजस्तान की सरकार गिराते हैं मनिपूर में दो विधा गया है और आप मुखमंत्री बंग गया है क्या यह बत नेच्छल एलाइस है आपको कोई नेच्छल एलाइस नहीं है अपको सत्ता सियासत और भौट को लेकर के होता है फूरे देश का नेटा अपने वर्कर्स से पैसा लेकर के तिकट लेता है लग लग पार्टियों की स्टितिक कुछ नग कुछ ड्राक में लिए इस देश में वर्करों का सोधा क्यों होता है इस देश में चांती के अधार पर हिस सिर्फ तिकत्कियों बटबारे होते हैं और इस देश में चाहती के अधार पड़ दियने खराब कैसे होता है यह सवाल आध पॉलिटिक्स के लिए प्रासंगी को चुका है और यदि बिहार की जनता इसको नहीं मानेगी तो नेताओं का दियने एक दूसरों की लड़ाई के लिए खराब होगा इसमें विहार की जनता पीश्की देख जो कल से आज तक खोड़ा है मैं ऐसी चीजों की आलोचना करता है नेताओं को जूट और धूटाई करना नहीं चाहिए अपने गखमधन के साथ फ्यर रहना चाहिए मैं अस्पस कहता हूं यदि बिहार बचाने के लिए हम पांच सालों से लगातार सरकों पर हैं लेकिन फप्पू यादब वहरा करता है स्वागत करेंगे हम मुकेशी हो चाहिए खुश्वाजी हो हर परस्टिती में कि आप मुकमंत्री का सपना देखिए मैं आपके पीछे घर्र होंगा मुझे कोई मुकमंत्री का सपना नहीं देखना है मुझे बिहार के यूद को पलाइन मजदूर को और बेट्यों की सुरक्षा है मियत है मेरे लिए इन सौधागर के तरह जो लोग मुकमंत्री से चिपकूँ है चाहिए वो निटीज कुमार हो रामिलास पास्वान मौत के मुँमें है जिद्गी जी रहा हो और उसके बाद जिस तरीके से निटीज कुमार और गट्मंत्री उसको परिसान कर रही है बेचत कर रही है पता नहीं रामिलासी रहेंगे की नहीं मैं भगवान से प्राक्ता करता हूं कि रामिलासी हम लोग के बीच अभी रहे हैं लेकिन जिस तरीके से ऐसे समय में जब रामिलासी का किन तीन ओप्रेशन हो और उस वक्त एंदिय उसको साथ छोड़ दे और नितिश्क मार भाय की धूली समझने लगे यह दुर्भाग है पोलिटिक्स का और कल जो घटना घटी वह बहुत गलत पहले माजी को माजी को पहले पढ़क नितिश्क ने किया फिर मा घटना ने किया और कॉंग्लेस उसकी हिपाज़त नहीं कर पाई कॉंग्लेस की जिमेदारी थी हिपाज़त करने की फिर दूसरा और देनल कुछबा जो कॉंग्लेस मिनिमन प्रोड़ाम और शिर्फ एक मजबूत रखुद के साथ चुना लगने की बात कर रहे थे आप उसे भी निकार दिया कॉंग्लेस तो लक्षन लक्षन नहीं दे पाई और जो टर हुआ कि आप बंखोठी में कुछ कहा दिये कम सीयम बनाएगे ऐदिटी शियम बनाएगे हम आप चौबी सीड़ देंगे आप वहां कहते हुनको लगता पसंद है तो जाता नहीं लगता तो नहीं जाता आप बैचारिक एलाइंस क्यों नहीं करते आप सप्सक्रा के लिए अपमान क्यों करते हैं और यह अपमान कोई है पार्टी नहीं करती है लगभग पार्टों की शित्रत दूसरों को ठगने दूरता ही करने की है मैं बड़ा दिल दिखा कर सागत करता हूं कुस्मा जी आपका मुझे सीथ सेहरी में कोई दिक्कत नहीं है और ना मुझे सीम बनना है आप दोनों को सीम बनना हाए हम आप दोनों के स्वागत करते हैं अब से बात होती है क्या बात भी आप पती पती से क्या बात हो हो आप भी बताने हैं आप इसमें हम बहुत से बहुत अलाग बात करते ह कर दोना आदमी का चाहत है तो का कूंती होगे राजा से पुछते हैं राजा के बारे में मुझे दो समग नहीं आठी मेरी तो कोई अवकाद नहीं है अवकाद क्या होगा व्यार अन दोना आदमी का चाहत है तो उकात कुंती हो गिरा तो राजा से बुचला करने कूपे खोगाद करने को व्यार फिश्य के बढरन को जैत早ि करें करने आएगा तब हम भी कुछ आपको बताता है कर दो के परवक्ता कौन है नहीं ये कोई महां कड़मना कि फित्रत नहीं है लगबग जनता मेंडेट कुछ देती है और सरकार किसी ओरता बन जाता है अब सिर्फ विगाई हो चुके हैं आप आएए जनता का चुनप और हम ठीक जाएंगे है लगबग हिंदुस्तान के जन्फुति निदी का करेक्टर लगबग उसकी तरह का हो गया है विचारधारा से कोई मतलब नहीं बज़ गई मैं आपको बचन देता हूं कि जो वादा मैंने किया है वो दोनों आदमी आएं बड़ा दिल दिखाएं पीदिये उसके समर्थन में खरेड़ेगी पीदिये को कोई जल्दी बादी नहीं है बिहार में मुक्मंत्री बननेगी और बिहार में जीट को लेकर के मैं में कुम-कुम तर नहीं है मैं दोनों आदमी से सिर्फ दो आदमी शियाग्रा करू रहाएं आप कैसे लगना चाहते हैं ब्याद को बचाने के लिए बताएं बीदिये साथ खरेड़े ने कहा है कि आप से भी बात बुई है क्या कहीं महां बिए मेरे तरफ से पुए धिकत नहीं है मैंने पहले कहा जितको जो स्वागत करेंगे पूरी पीदिये साथ खरेगे सार मुकेश चानी जी सीम का सपना देखे न मैं स्वागत कर लोगा क्या दिखता तो पर नर्जी भी सपना देखे न कोई तो एक ही बनेगा न सार्ड कोई जोरी तो यह जब पांस पर डिपकी सीम हो सकते है तो चार्ट तो सीम भी हो सकते हैं कि यह तो थैपरना मुकेश जी और उनको है जिनको जबर्दस्ती युवराज बना दिया जाता जस करनी तस भूगनी जिस तरह का आच्रन करिएगा वैसा है न पाईएगा रोपियेगा भबूल को खायेगा ख़जो उत्स मुकेशी ने किया गलत शेम किवाद नहीं होता है और जो बन को ठीन है और जबर्दस्ती जूट बोलते हैं आपके रुवराज वो ठीक आप जरूर जादर्थी होंगे परसितर हैं हम पर ने को कर पूंगा है नहीं हम नहीं जाए तो इसमिद्वारों की भोष्णा अब लाला ग्वाला में तो कोई अंतर है ने जिनता मत करि पहले नितीज से पूछ लिजिए जो 15 साथ चलाए है और गुपेंदर जी और फड़नवीर से मिले क्यों नहीं उसे पूछ लिए और उनका घोष्णा कब होगा अर जो शक्ता के लिए पेचेन है उनसे पूछ लिए हमना मुखमंत्री के उमिद्वार है अन्ना पीदिये प एचे